Welcome back दोस्तों। अगर आपके Vehicle में जो बैटरी लगी हुई है वो बार बार down हो रही है या फिर नई बैटरी लगाने के बाद उसके वोल्टेजेस बिल्कुल ज़ीरो हो जाते हैं या वो बैटरी डेड हो जाती है, तो ऐसी कंडीशन में कौन सा कंपोनेंट ख़राब होता है, उसे कैसे चेक किया जाता है, ये आज हम इस वीडियो में सीखेंगे। ये जो Vehicle है ये हीरो का Maestro Edge है। लास्ट वीडियो में हमने इसका सेल्फ स्टार्टिंग प्रॉब्लम सॉल्व किया था जो कि बैटरी की वजह से था। किसी भी Vehicle की बैटरी को चार्ज करने के लिए rectifier या फिर जिसे हम Regulator बोलते हैं उसका इस्तेमाल किया जाता है। ये सामने आप rectifier लगा हुआ देख सकते हैं। इसका काम क्या होता है कि जैसे ही Vehicle स्टार्ट होता है तो वो मैग्नेट कॉइल के थ्रू एसी पावर जनरेट करता है। वो एसी पावर इस rectifier के अंदर जाके डीसी में कन्वर्ट होती है और बैटरी को चार्ज करती है। कोई भी बैटरी डीसी पावर पे ही चार्ज होती है, इसलिए इस rectifier का यहाँ पे इस्तेमाल किया गया है। अगर ये rectifier ख़राब होगा तो जब भी आप Vehicle को एक्सेलरेट करेंगे यानी इसको रेस देंगे तो इसका जो मेन फ्यूज़ होता है वो जल जाएगा। ऐसा कुछ ही Vehicle में होता है, हर Vehicle में होना ज़रूरी नहीं है। यहाँ पे जब भी मैं हर Vehicle का बात कर रहा हूँ तो Scooter, मोटरसाइकिल और कार तीनों का ही सेम वर्किंग प्रिंसिपल होता है battery charging का। इसको चेक करने के लिए हमें एक डिजिटल Multimeter की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि Multimeter से ही हम पता लगा पाएंगे कि ये हेल्दी है या फिर ख़राब है। Multimeter को डीसी पे सेट करना है क्योंकि हमें डीसी वोल्टेज चेक करने हैं, और इसे हमेशा 200 पे सेट करिएगा, क्योंकि अगर आप 20 पे सेट कर देंगे तो अगर ये rectifier ख़राब हुआ, वोल्टेज ज़्यादा हुए, 20 से ज़्यादा हो गए, तो फिर ये Multimeter ख़राब हो सकता है। इसलिए हम इसे हमेशा 200 पे सेट करते हैं। सबसे पहले तो हमें बैटरी के वोल्टेजेस चेक करने होंगे क्योंकि बैटरी का हेल्दी होना ज़रूरी है। यहाँ पे 12.8 वोल्टेजेस आ रहे हैं, इसका मतलब जो ये बैटरी है ये ओके है। बैटरी ओके होना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हमें यहाँ पे सही वोल्टेज तभी मिल पाएंगे जब बैटरी में प्रॉपर वोल्टेज हो। बैटरी में 12.8 से लेकर 13 वोल्टेज तक होने चाहिए। इसके बाद हम Vehicle को स्टार्ट करेंगे और आप देखिए Vehicle अभी आइडलिंग पे है और वोल्टेजेस बढ़ रहे हैं। ये 14 से 14.5 वोल्टेज तक जाएगा, लेकिन आइडलिंग में इस वोल्टेज को बढ़ना चाहिए। रेस देने पे भी वोल्टेज बढ़ेंगे, लेकिन अगर आइडलिंग पे वोल्टेजेस नहीं बढ़ रहे हैं, सेम वोल्टेजेस हैं, तो इसका मतलब जो rectifier है वो वीक है। तो यहाँ पे हमें तीन रिजल्ट मिलेंगे। पहला, अगर rectifier वीक होगा तो आइडलिंग पे वोल्टेजेस जो हैं वो बढ़ेंगे नहीं, जो हमने Vehicle बंद होने के पहले चेक किए थे सेम उतने ही वोल्टेज होंगे। अगर rectifier बिल्कुल ही ख़राब है, डेड है, तो भी वोल्टेज बिल्कुल नहीं बढ़ेंगे, चाहे आप कितना भी रेस दे लो। और अगर आइडलिंग पे अगर आपके वोल्टेजेस बढ़ रहे हैं और रेस देने पे जो वोल्टेज है वो 14.5 के आसपास जा रहे हैं, तो जो rectifier है वो बिल्कुल ठीक है।
अच्छा, अब दूसरी चीज़ क्या होती है, कभी-कभी जो rectifier है वो भी ठीक होता है, बैटरी भी सही होती है, लेकिन वायरिंग में कहीं प्रॉब्लम होती है। वायरिंग जो है वो बॉडी से शॉर्ट होती है, जिसकी वजह से जो बैटरी है वो डाउन हो जाती है। क्योंकि जो Vehicle की वायरिंग होती है उसमें जो नेगेटिव टर्मिनल होता है, नेगेटिव पॉइंट होता है, वो बॉडी ही होती है पूरी। तो इसको चेक करने के लिए हम Multimeter को कंटिन्यूटी पे लगाएंगे और एक प्रॉब को हम Vehicle की चेसिस या फिर जो भी मेटल पार्ट है वहाँ पे हम कनेक्ट करेंगे और जो Multimeter का दूसरा प्रॉब है उसको हम बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल पे लगाएंगे। इस कंडीशन में हमें कोई भी रीडिंग नहीं आनी चाहिए और कोई भी बीप का साउंड नहीं आना चाहिए। अभी आप देखिए यहाँ पे कोई भी रीडिंग या बीप का साउंड नहीं आ रहा है। अब मैं नेगेटिव से आपको चेक कराता हूँ। मैं तो प्रॉब को नेगेटिव में लगाऊंगा तो देखिएगा यहाँ पे कंटिन्यू बीप आएगी, क्योंकि मैंने आपको बताया कि जो Vehicle का नेगेटिव होता है वो गाड़ी की चेसिस ही होती है। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही था। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके आप मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।